आप हालो स्टूडेंट्स तो आज से बात करेंगे क्लास सेकिन्ड की एक्रसाइज फॉर्स्ट के पेज नमर्ट टूइंटी से ठीक है तो ज़िए आपने को क्या दिया ध्यान से ascending order means arrange of number from the smallest to greatest ascending order का मतलब होता है कि number को चोटे से बड़े की और arrange करना ठीक है यह होता है ascending order ठीक है आज अपने ascending करेंगे कल अपने descending कर लेंगे ठीक है तो देखने जहां से number को ascending order में कैसे i7 राइसे करते हैं यारी ascending order में पहरे नमर भी नवर देखते है अपने छोटा ठीक है थोड़ा बड़ा फिर उससे बड़ा फिर उससे बड़ा ऐसे करके नमर को सब्सक्राइबैए पर दिर त्योश्च वोडा कि इसे फ्रेस्ट वाला क्यूशन है än यह वारा यह वारा ठीक है इसमें नंबर दे रहे हैं अपने को 634, 275, 462, 529, 540 ऐसे करके अपने को नंबर दे रहे हैं ठीक है तो असेंडिंग ओर का मजब स्टाटिक में इसने बता रहा है असेंडिंग ओर्डर मेंस अरेज्मेंट ओफ नंबर फ्रोम दिस मालेस टू ग्रेटैस्ट ठीक है तो इसमें देखना अपने को देहन से पहले नबर देखना पड़ेगा चोटा तो इन नमर में चोटा नंबर दो एकुपरे कोंसे है आपने लिख दिया तो आप उसको भूल जाओ कि right there आप बागी बच गई उन में आप छोटा नम्र देखो ठीक ना उन में चोटा है 462 462 अब इसको भी आप भूल जाओ 462 को जो इसको भी अपने लिख दिया तो यह भी भूल जाओ आप जो नंबर बच गए उनमें छोटा नंबर देखो तीन नमर बच गए 634, 5529, 540 इनमें आप छोटा देखो इनमें छोटा है 529 ठेक है यह आप लिख दो 529 ठेक है नहीं अज़नें अच्छेंडिंग ओर्डर में नंबर हर आपने छोटा देखना है और descending order जो आपने करें तो नमबर अपने को हर बार देखना है बढ़ा, ठीक है, और जो लिख दिया उसको आप छोड़ दो, ठीक है अप ascending order अबना चल रहा है, ठीक है, आपने ascending order कर रहे हैं, तो आपने हर बार नंबर छोटा चोठे है देख रहे हैं और जो लिख दिया अपन उसको भूल रहे हैं, छोट रहे हैं। ठीक है। इप फाइप 29 में अपनी दिया। इसको भी आप छोट तो भूल जयों। क्योंकि यह अपनी दिख दिया। अब बचते नमबर दो। इन में चोटा देखोיד 634 में और 540 में चोटा है 540 ठीक है वो आप इस कोलम में लिको ठीक है और जो बच अभी जो बच गया 634 634 ठीक है ना ऐसे आप रहाम से कर सकते हो तो इसे आपको यह करना है ठीक है यह सभी अपने को सबस्वाल का आज को बात एक राना है तो डविडियो में तक तुन तो आज की वीडियों माता है थैंक यू